Hi, welcome again to Nimbus Learning powered by Engineers Academy. Myself Pankaj Goyal, one of the founder member of Engineers Academy. And I came here to show my gratitude towards you कि आज हमारे 30,000 सब्सक्राइबर्स NIMBUS LEARNING पर हुए हैं, जो कि बहुत ही शॉर्ट टाइम में आप लोगों की, आप लोगों के कल कंटिन्यूअस चैनल के विजिट करने के कारण ऐसा हुआ है। To show this gratitude I came here again. Thanks a lot to everyone जो कि कंटिन्यू NIMBUS LEARNING पर अपनी चीज़ें देख रहे हैं और कंटिन्यूसली टीचर से नॉलेज ले रहे हैं। इसी कंटिन्यूएशन में एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट और है कि हमने जो दो दिन पहले एक सीरीज स्टार्ट करी थी, strategy to crack the SSC JE 2019 in 90 days, 90 दिनों में किस तरीके से आपको SSC JE को क्रैक करना है, क्योंकि मैंने आपको लास्ट वीडियो में उस टाइम पर भी बताया था कि ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जिनके कि मार्क्स 10 से 15 या 20 इतनी कम कट ऑफ रह जाती है। Let us suppose cut cut off 130 35 जा रही है तो 120 25 कट ऑफ के आसपास तक वो पहुँचते हैं। जैसे मेरे कई सारे स्टूडेंट है, एक बहुत सारे स्टूडेंट मैं पर्सनली जानता हूँ, एक स्टूडेंट है जो अभी मेरे से कह रहा था कि सर जब 100 के आसपास कट ऑफ थी तो मेरे 90 आते थे, जब कट ऑफ 130 प्लस चलेगी तो मैं 120 की रेंज में आ गया। तो मैंने आपको बताया था कि ये सीरीज इसी उसी टाइप के स्टूडेंट के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिन स्टूडेंट ने प्रिपरेशन कर रखी है लेकिन 2 आवर्स मीन्स 120 मिनट्स में 200 क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाए। और यहाँ आपने देखा भी होगा पिछले दो दिनों में कि जो सोम की क्लास चल रही है, रीजनिंग की क्लास चल रही है और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए जो मेजरमेंट की क्लास चल रही है, उसमें टीचर्स किस तरीके से ब्रीफ में नोट्स बनवा रहे हैं और प्लस उसके बाद में आपसे प्रैक्टिस करवा रहे हैं। वो सीरीज और अपने पीक पॉइंट पर आएगी और अपने पीक पॉइंट का मतलब है कि हम आपको जाते जाते बाय द टाइम बीइंग इस तरीके से प्रैक्टिस करवाएँगे कि आपके 120 मिनट में 200 क्वेश्चन सॉल्व होने चाहिए। मतलब यदि मैं रीजनिंग की बात करूँ तो सर आपसे इस तरीके से प्रैक्टिस करवाएँगे कि 30 मिनट में 50 क्वेश्चन एग्जाम में कैसे अटेम्प्ट करने हैं। यदि मैं टेक्निकल की बात करूँ तो सिमिलरली 1 आवर 60 मिनट में 100 क्वेश्चंस को कैसे अटेम्प्ट करना है। तो उसको आप कंटिन्यूअसली बने हुए हैं और मैं देख भी रहा हूं कि लगातार उस सीरीज को कंटिन्यूअसली एंजॉय कर रहे हैं आप लोग। उसी के कंटिन्यूएशन में अब हम एक सिविल और मैकेनिकल ब्रांच के लिए नया सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। हाँ जी, नया subject, yes, it is only third day जो कल और आज सेकंड डे ही है, कल ही ये सीरीज स्टार्ट हुई थी। आज ही हमने ये डिसाइड किया कि कंटिन्यूअसली बच्चे कह रहे हैं कि सर नया सब्जेक्ट, नया सब्जेक्ट, एक और सब्जेक्ट स्टार्ट करें, तो इसीलिए हमने मैकेनिकल और सिविल इंजीनियरिंग के लिए हम स्टार्ट कर रहे हैं fluid mechanics FM. Your favourite Ashutosh sir will start from Today only in the evening at 9:45, नौ बज के पैंतालीस मिनट से आपकी यूट्यूब पर फ्लूइड की क्लास कंटिन्यू होगी। मैं वापस से उन स्टूडेंट को बता दूं जिन्होंने पहले वाला वीडियो नहीं देखा, यदि आप सिविल और मैकेनिकल ब्रांच से बिलोंग करते हैं तो आपको क्लासेस देखनी है सोम की, सोम बाई महेश सर। टाइमिंग हमने पहले जो सेवन ओ क्लॉक था उसको हमने सिक्स थर्टी ए एम कर दिया, साढ़े छः बजे। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर सुबह जग ही नहीं पाते, अब एग्जाम निकालना है तो आपको जगना ही पड़ेगा। यदि आपको साथ में आज से सिविल स्टूडेंट है, आज से आपका एफएम स्टार्ट हो रहा है नाइन फोर्टी फाइव पी एम, शाम को नौ बज के पैंतालीस मिनट पर आपका एफएम स्टार्ट होने में। और रीजनिंग जो कंटिन्यूसली करते चल ही रहा है आपके पास में, आपका दिन में एक बजे वन पी एम, एक बजे से आपका रीजनिंग चल रहा है। आपसे और भी हम आगे डिस्कस करते रहेंगे और जनरल अवेयरनेस को भी जल्दी हम आपके साथ में इंट्रोड्यूस कर देंगे। यदि आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से हैं तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए आप देख रहे होंगे मेजरमेंट, और दूसरा सब्जेक्ट इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए चल रहा है आपका रीजनिंग। मेजरमेंट आपने देखा, Devendra Patidar sir is taking the measurement in the evening at four P M, और रीजनिंग वो सिमिलर टाइम पर चल रहा है एट वन पी एम। ये सारी classes how to crack in last 90 days, that is one of the precious time for every aspirant who is writing this examination. I hope so आप इन क्लासेज को एंजॉय भी कर रहे होंगे, और वो मैं सुबह देख भी रहा हूँ, दिन में भी मैं क्लासेज देखता हूँ, जिस तरीके से स्टूडेंट के कमेंट आते हैं, जिस तरीके से आंसर कर रहे हैं, आई होप सो आप सबका एग्जाम निकलने वाला है। बस अपना एनर्जी लेवल मैक्सिमम बनाए रखें, एंजॉय करें क्लासेज को। गुड लक। और भी कोई सजेशन हो आप कमेंट बॉक्स में डालते रहिए, we will implement on these suggestions. Thank you.